नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, इस बार गन्ना सीजन 2021-22 चालू होगा और इस बार गन्ना विभाग ने गन्ना पर्ची के संबंध में एक ताज़ा नियम लागू किया है, जिसके कारण सभी गन्ना किसानों की गन्ना पर्चियों को दो गुना कर दिया जाएगा। जी हाँ, आपने सही सुना, गन्ना पर्चियों को दो गुना कर दिया जाएगा। यानी जिस किसान की गन्ना पर्ची 100 है, उस किसान की गन्ना पर्ची ऑटोमेटिक ही 200 हो जाएंगी। और यह सच भी है, और यह सच तब सामने आया जब फिलहाल गन्ना सुपरवाइज़र डिस्प्ले लेकर गन्ना किसानों के पास आ रहे हैं और उनको उनकी गन्ना पर्चियाँ, गन्ना पौधा, गन्ना पेड़ी दिखा रहे हैं, तो उनकी उसमें गन्ना पर्चियाँ दो गुनी दर्शाई गई हैं। और यह नियम चौंकाने वाला भी है। किसान भाइयों, ऐसा क्यों हुआ है, इसी की मैं आपको आज की वीडियो में डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। मेरे प्यारे किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने ए फोर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए किसान भाइयों, मैं बताता हूं कि पिछला जो सत्र था 2019-20 तक, उसमें नियम ये था कि जो बेसिक कोटा होता था गन्ना किसान का और उसमें गन्ना पर्चियाँ लगाई जाती थी, वो 18 क्विंटल की लगाई जाती थी। यानी कि बेसिक कोटा यदि 1800 क्विंटल है तो उसे 18 से भाग दे दिया जाता था, तो उसकी 100 पर्चियां बन जाती थी। अब मैं आपको उदाहरण देकर बता दूं कि किसी किसान का 1800 क्विंटल बेसिक कोटा है और उसकी पर्चियां 100 हो जाएंगी, यानी कि 18 के हिसाब से 100 पर्चियां हो जाती थी। लेकिन जब अब ये नियम नया आया है और सत्र 2021-22 के लिए गन्ना विभाग ने जारी किया है, तो इसमें पर्चियों को 18 क्विंटल के बजाय 9 क्विंटल कर दिया जाएगा और बेसिक सट्टा को 9 से भाग कर दिया जाएगा, तो पर्चियों की संख्या निकल जाएंगी। यानी कि यदि जो पहले नियम था किसी किसान का 1800 क्विंटल बेसिक कोटा था तो 18 क्विंटल के पर पर्ची के हिसाब से उसकी 100 पर्चियां बैठती थी। लेकिन अब किसान भाई की जिसकी 1800 क्विंटल बेसिक कोटा है, 9 क्विंटल पर्ची पर के हिसाब से उसकी 200 पर्चियां कर दी गई हैं। तो ये गन्ना सुपरवाइज़र जो डिस्प्ले दिखाने के लिए ले आके आ रहे हैं, उसमें किसान भाइयों की जो पर्चियां हैं वो डबल नज़र आ रही हैं। लेकिन किसानों को फ़ायदा इससे बिल्कुल ज़ीरो है, क्योंकि यदि पर्चियों की संख्या घटा दी गई, 18 से 9 क्विंटल कर दी गई, तो इसमें किसानों को कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि बेसिक सट्टा है उसमें कोई भी बढ़ोतरी नहीं की गई है गन्ना विभाग के द्वारा। तो ये सिर्फ किसानों को बहकाने वाला ही नियम है। इसमें सिर्फ पर्चियां दर्शाई तो जाएंगी डबल, लेकिन डबल रियल में नहीं होंगी। जो बेसिक कोटा है गन्ना पर्चियाँ उसी हिसाब से आएंगी, क्योंकि पहले 18 क्विंटल के हिसाब से थी, अब 9 क्विंटल कर दी गई हैं। तो ये सिर्फ किसानों को बहकावे वाला ही बात है, इसमें किसानों को कोई फ़ायदा नहीं होगा। ऐसी ही जानकारी मैं आपको फिर देता रहूँगा। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।